आज हम जानेंगे भगवान श्री राम के विषय में। भगवान राम से जुड़े मुख्यतः दो ग्रंथ है। तुलसीदास द्वारा रचित श्री रामचरित मानस, वाल्मीकि द्वारा रचित वाल्मीकि रामायण। भगवान राम भगवान विष्णु के सातवें अवतार थे। राम नाम रघु राजवंश के गुरु महर्षि वशिष्ठ ने दिया था। राम अयोध्या के राजा दशरथ और रानी कौशल्या के सबसे बड़े पुत्र थे। राम की पत्नी का नाम सीता था। राम का अवतार एक पूर्ण अवतार नहीं माना जाता क्योंकि उनको चौदह कलाएँ ज्ञात थी। ऐसा जानबूझकर किया गया था क्योंकि रावण को कई वरदान प्राप्त थे, लेकिन एक मनुष्य उसका वध कर सकता था। जब राम अवतार का प्रयोजन सिद्ध हो गया, तब राम जी को किसी साधारण मनुष्य की तरह ही अपना शरीर त्यागना था। लेकिन उनके परम भक्त हनुमान के होते यमराज के लिए राम जी तक पहुंचना संभव नहीं था। इसलिए राम जी ने जमीन में पड़ी एक एक दरार से अपनी अंगूठी गिरा दी और हनुमान से उसे लाने के लिए कहा। हनुमान जी उसे खोजते खोजते नागलोक पहुंच गए और वहां के राजा से राम जी की अंगूठी के बारे में पूछा। तब राजा ने बताया कि राम जी ने ऐसा उनका ध्यान भटकाने के लिए किया ताकि यमराज राम जी को ले जा सके। राम जी के अनुज लक्ष्मण, सीता मैया और भगवान राम जी की रक्षा करने के लिए चौदह वर्ष के वनवास में एक दिन भी नहीं सोए थे, इसलिए उनका नाम गुड़ाकेश भी है। इंद्र देवता ने राम जी के लिए एक दिव्य रथ भेजा था। उसी रथ में बैठकर राम ने रावण को परास्त किया था। वनवास जाते समय भगवान राम की आयु सत्ताईस वर्ष थी। रामचरितमानस के अनुसार राम रावण का युद्ध बत्तीस दिन चला था, जबकि दोनों सेनाओं के बीच सत्तासी दिन तक युद्ध हुआ था। माना जाता है कि देवी सीता ने बचपन में ही भगवान शिव का धनुष खेल खेल में उठा लिया था, इसलिए राजा जनक ने उनके स्वयंवर के लिए धनुष तोड़ने की शर्त रखी थी। माना जाता है कि गिलहरी पर जो तीन धारियां हैं वह भगवान राम के आशीर्वाद के कारण है। रावण खुद को अजय समझता था, लेकिन एक बार राजा अरण्य ने उसे उसे शाप दिया कि उनके वंश से उत्पन्न युवक ही उसकी मृत्यु का कारण बनेगा। श्री राम राजा अनरण्य के वंश में ही जन्मे थे। भगवान चार भाई थे, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न और उनकी एक बड़ी बहन भी थी जिनका नाम शांता था। राम जी के धनुष का नाम कोदंड था। भगवान विष्णु के एक हजार नामों में से राम नाम तीन सौ चौरानवे नंबर पर दर्ज है। भगवान विष्णु के अवतार परशुराम ये नहीं जानते थे कि श्री राम भी विष्णु अवतार है। रावण अपने समय का सबसे बड़ा ज्ञानी था, इसीलिए एक बार राम जी ने रावण को महाब्राह्मण कहकर पुकारा था और उसकी मृत्यु के समय लक्ष्मण को उससे ज्ञान प्राप्त करने के लिए भेजा था। लंका पर चढ़ाई के समय श्री राम ने रामेश्वरम में शिवलिंग बनाकर शिव आराधना की थी। सीता जी के स्वयंवर में राम जी ने शिव के जिस धनुष को तोड़ा था उसका नाम पिनाक था। जिस जंगल में भगवान राम, सीता मैया और लक्ष्मण जी ने वनवास काटा था उस जंगल का नाम दंडकारण्य था। तो ये थी श्री राम और रामायण से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।